हेलो स्टूडेंट्स, आज के वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं denatured alcohol के बारे में। इसका एक्चुअल मीनिंग क्या है, denatured alcohol किसे कहते हैं, ठीक है। इसके लिए आ, कहा जाए तो एक सिंपल डेफिनेशन क्या हो सकती है, ठीक, और क्या इसके लिए कुछ इंपॉर्टेंट लाइन्स हैं जो आपको मालूम होनी चाहिए। ये सारी चीज़ें आपको आज के वीडियो में क्लियर होने वाली है denatured alcohol से रिलेटेड। तो अगर आपको इस टॉपिक में थोड़ा भी डाउट है तो वीडियो को स्टार्टिंग से लास्ट तक बिना स्किप करके देखिएगा। मेरा नाम तुषार, तुषार भारद्वाज, और ये आपका अपना favourite channel science world by Tushar sir. चलिए स्टार्ट करते हैं। What is denatured alcohol? सबसे पहले इसका मीनिंग समझते हैं कि denatured alcohol का मतलब क्या है। देखिए, अल्कोहल के बारे में तो आप जानते ही हैं, OH। OH एक ऐसे फैमिली है जिसमें बहुत सारे एग्जाम्पल्स होते हैं, उनमें से एक एग्जाम्पल है इथेनॉल, ठीक है। इथाइल अल्कोहल भी इसको कहा जाता है। यहाँ पर मैंने इसको बीच में लिखा भी है, देखिए इथाइल अल्कोहल या इथेनॉल भी बोल सकते हैं। अगर इसके फार्मूले की बात करते हैं तो फार्मूला क्या है इसका, C two H five O H, ठीक है। तो ये तो इसका फार्मूला हुआ। अब बात ये कि denatured alcohol क्यों बोल रहे हैं इसको हम, भाई हम इसको इथेनॉल बोलेंगे ना आईयूपीएसी रूल्स के अकॉर्डिंग, फिर इसको डिनेचर्ड क्यों कहा, मतलब इसकी नेचर को बदल दिया हमने। जो इथेनॉल होता है ना, इथेनॉल मतलब इथाइल अल्कोहल जो होता है, इसकी आपने नेचर को चेंज कर दिया, कुछ चीज़ इसमें ऐड करके, पर कुछ ऐसी चीज़ें आपने इसमें ऐड की जो कैसी होती हैं, पॉइजनस होती हैं। पर ऐसा क्यों किया गया है ये आपको वीडियो में आगे पता चलने वाला है, ठीक है। चलिए सबसे पहले इसकी डेफिनेशन देखते हैं। It is a ethyl alcohol. Denatured alcohol क्या है, इथाइल अल्कोहल है, या फिर आप इसको इथेनॉल भी बोल सकते हैं। फॉर्मूला क्या है, C two H five O H. O H की वजह से हम इसको क्या बोल रहे हैं कि अल्कोहल फैमिली का ये एक सदस्य है, एक एग्जाम्पल है इथाइल अल्कोहल, ठीक है। Which has been made unfit, जिसको हमने क्या किया, अनफिट कर दिया। किसको अनफिट कर दिया, denatured alcohol को हमने अनफिट नहीं किया, इथाइल अल्कोहल को हमने अनफिट किया। और जब हम इथाइल अल्कोहल को अनफिट करते हैं कुछ पॉइजनस चीज़ों को ऐड करने के बाद, ठीक है, तो उसी को हम बोलते हैं फाइनल जो प्रोडक्ट होता है जो अनफिट हो चुका है, denatured alcohol, मतलब अल्कोहल की नेचर आपने चेंज कर दी है, ठीक है, जिसकी वजह से वो पीने योग्य ना रहे। यही आगे देखिए लिखा है यहाँ पर, for drinking purpose by adding the small amounts of poisonous substance. लेकिन कौन से वो पॉइजनस सब्सटेंस है, अब उसके बारे में देखते हैं। देखिए यहाँ पर कुछ पॉइंट्स हैं, like methanol, pyridine, copper sulphate, ठीक है। तो मिथेनॉल, पायरिडिन, कॉपर सल्फेट, इस तरह के किसी भी पॉइजनस सब्सटेंस को हम इसमें ऐड कर देते हैं। किसमें ऐड कर देते हैं, C two H five O H में। पर एक सबसे बड़ा क्वेश्चन जो आपके अभी ब्रेन में भी आ रहा होगा कि भाई जो इथेनॉल है, अगर हम इससे इतना ही डरते हैं तो इसको यूज़ करने की ज़रूरत क्या है।
बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है इथाइल अल्कोहल की, मतलब इथेनॉल की, जिसका फार्मूला है C two H five O H. बहुत सारे प्रोडक्ट्स हैं जिनको बनाने के लिए, बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट्स होते हैं जिनको बनाने के लिए हम इथेनॉल का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। देखिए मैंने यहाँ पर पॉइंट्स में उसको लिख दिया है। Ethanol is used in industry. Ethanol जो है इंडस्ट्रीज में इस्तेमाल किया जाता है फॉर मैन्युफैक्चर वेरियस प्रोडक्ट्स, ठीक है। जैसे कि आपने हैंड सैनिटाइजर देखे होंगे, बहुत सारे तरह के आते हैं, बल्कि कोविड वाले टाइम से तो ये सारी चीज़ें बहुत हाईलाइट हो गई हैं ना, बहुत ज़्यादा यूज़ में आ रही हैं। तो इन सब में क्या होता है, इथेनॉल होता है, ठीक है। तो बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट हैं जिनको हम बना रहे हैं, लेकिन उन प्रोडक्ट्स में क्या प्रेजेंट होता है, इथाइल अल्कोहल, इथेनॉल, ठीक। अब दूसरा point, it is supplied duty free. जब ये पता चला ना कि भाई बहुत सारे प्रोडक्ट्स हम इससे बना सकते हैं, तो इसको ड्यूटी फ्री कर दिया गया। गवर्नमेंट की साइड से इस पर जो टैक्स था उसको हटा दिया, जिसकी वजह से क्या हुआ, ये सस्ता हो गया। लेकिन जैसे ही ये सस्ता हुआ ना, तो इसकी कुछ ब्लैक मार्केटिंग के भी चांसेस थे। अब उस ब्लैक मार्केटिंग को रोकने के लिए इस इंडस्ट्रियल अल्कोहल जो है, जिसको हम इथेनॉल बोल रहे हैं या इथाइल अल्कोहल बोल रहे हैं, उसको हमने डीनेचर्ड कर दिया। कैसे? इसमें कुछ चीज़ें मिलाकर। और वो क्या चीज़ें हैं, मैंने आपको स्टार्टिंग बताया था, मीथेनॉल, पायरिडिन या कॉपर सल्फेट या इस तरह की और बहुत सारी चीज़ें होती हैं। मान लीजिए उसको ड्रिंकिंग पर्पज से इस्तेमाल भी किया गया तो वो कैसा रहेगा, अनफिट रहेगा, क्योंकि हमने उसमें कुछ चीज़ें मिला दी हैं। एक तरह से कुल मिला के अगर कहा जाए तो ब्लैक मार्केटिंग को रोकने के लिए ही जो इथाइल अल्कोहल होता है उसमें कुछ सब्सटेंस को ऐड कर देते हैं, जिसकी वजह से वो क्या होता है, ड्रिंकिंग पर्पज़ के लिए अनफिट हो जाता है। और इसी चीज़ को हम बोलते हैं denatured alcohol, ठीक है। नेक्स्ट एक पॉइंट आता है कि to prevent the black marketing, ये जो मैंने आपको बताया, to prevent black marketing we add the poisonous substance. कौन से पॉइजनस सब्सटेंस, जैसे एग्जांपल के तौर पर यहाँ पर जो ज़्यादातर यूज़ किए जाते हैं वो मैंने लिख दिए हैं यहाँ पर। So it becomes much cheaper than the market rate, market rate से सस्ता हो सके। भाई किसी चीज़ की अगर डिमांड ज़्यादा होती है, किसी चीज़ की एक तरह से इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जा रहा है कुछ और चीज़ों को बनाने के लिए, तो क्या होता है ना कि उसको टैक्स फ्री कर दिया आपने, सस्ता हो गया। लेकिन जब कोई चीज़ सस्ती हो जाती है तो उस चीज़ के ब्लैक मार्केटिंग के भी चांसेस बढ़ जाते हैं। तो इसी चीज़ को रोकने के लिए हमने क्या किया, इसमें कुछ सब्सटेंस को ऐड कर दिया, कुछ मटेरियल्स को ऐड कर दिया, जिसकी वजह से अनफिट हो जाए, पीने योग्य ना रहे, ठीक है। तो आई थिंक आपको ये सारी चीज़ क्लियर हो गई होंगी। बाकी यहाँ पर जो शॉर्ट में मैंने लिखा है ये इंडस्ट्रियल अल्कोहल है, मतलब इथाइल अल्कोहल की बात चल रही है, शॉर्ट में डाल दिया मैंने इसको। तो कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें थी जो मेरे हिसाब से आपको मालूम होनी बहुत ज़रूरी है। denatured alcohol क्या होता है, class 10 की केमिस्ट्री का जो चैप्टर नंबर 4 है ना, carbon and its compound, इस चैप्टर में एक टॉपिक मिलेगा आपको denatured alcohol के नाम से। तो 10th लेवल पर आपको कम से कम इतना तो मालूम होना ही चाहिए कि इसका एक्चुअल मीनिंग क्या है, कुछ इसके लिए जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं वो क्लियर करने हैं आपको कि इथाइल अल्कोहल या इथेनॉल जो होता है उसमें और denatured alcohol में अंतर क्या है, ठीक है। कुछ बेसिक सी चीज़ें हैं जो मालूम होनी बहुत ज़रूरी है। और कौन सा हम सब्सटेंस इसमें ऐड करते हैं इसकी वजह से ये अनफिट हो जाता है, मतलब पीने योग्य नहीं रह पाता है। क्लियर? तो आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अगर पसंद आती है तो उसको लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और कमेंट करके फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नए टॉपिक के साथ। थैंक्स।